हेलो फ्रेंड्स, मैं हूं शालू और आप सभी के लिए लेकर के आई हूं इम्पॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज़, जो कि फिफ्थ नंबर की सीरीज़ है, जीके की फिफ्थ सीरीज़ है, जो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इसमें, जो इंडियन Navy और Airforce एग्जाम के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। स्टार्ट करते हैं अपने questions. Question number 105,
Birju Maharaj किस क्षेत्र के सुविख्यात कलाकार हैं? Birju Maharaj is a noted artist of which field? जो बिरजू महाराज है वो किस क्षेत्र के कलाकार हैं जिनमें उनको महारत हासिल है, किस चीज़ में वो फेमस हैं? कौन? बिरजू महाराज। तो चलिए देखते हैं बिरजू महाराज जो हैं वो किस चीज़ में फेमस हैं। तो वो, अ, जो नृत्य है, कौन सा नृत्य है? कथक नृत्य में बिरजू महाराज फेमस है। अब ये कथक नृत्य जो है कहाँ का फेमस नृत्य है? तो कथक नृत्य उत्तर भारत, उत्तर प्रदेश का फेमस नृत्य है। भरतनाट्यम कहाँ का नृत्य फेमस है? तो भरतनाट्यम तमिलनाडु का है। भरतनाट्यम कहाँ का है? तमिलनाडु का है। ठीक है, उसके बाद जो है भरतनाट्यम तमिलनाडु। कथकली, कथकली कहाँ का है? केरल का है। देखिए एक होता है कथकली और एक होता है कथक। तो कथकली कहाँ का है? केरल का है। और कथक का है उत्तर भारत, उत्तर प्रदेश का है। ओडिसी, ओडिसी से तो इजीली पता चल रहा है कहाँ का है, ओडिशा का है। कहाँ का है? ओडिशा का है। ठीक है, तो ये देखिए भरतनाट्यम तमिलनाडु, कथकली केरल, कथकली केरल, कथक उत्तर प्रदेश और ओडिसी ओडिशा का। तो बिरजू महाराज जो है वो किससे संबंधित है? कथक नृत्य से। किससे संबंधित है? एक फेमस, उम, डांसर बिरजू महाराज किस नृत्य से संबंधित है? तो कथक नृत्य से संबंधित है।
To the next question, question number 106। Delhi में स्थित शांतिवन समाधि है। शांतिवन समाधि लोकेटेड इन दिल्ली इज, जो शांतिवन समाधि है वो किसकी है? तो शांतिवन समाधि जो है वो किसकी है? वो है जवाहरलाल नेहरू की। शांतिवन समाधि किसकी है? जवाहरलाल नेहरू की। अगर बात किया जाए इंदिरा, अ, लाल बहादुर शास्त्री की समाधि, इनकी समाधि का नाम है विजय घाट। क्या नाम है? विजय, विजय घाट है। राजीव गांधी, राजीव गांधी की समाधि का क्या नाम है? इनकी समाधि का नाम है वीर भूमि। उसके बाद इंदिरा गांधी की समाधि का क्या नाम है? इनकी समाधि का नाम है शक्ति स्थल। ऐसे ही हमसे पूछा गया है कि शांतिवन किसकी समाधि है, तो ये किसकी है? जवाहरलाल नेहरू की। Move to the next question, question number 107। Ajanta की गुफाएं कहाँ स्थित है? Where are Ajanta caves located? तो मैं आपको बताऊं, अजंता की गुफाएं हो चाहे एलोरा की गुफाएं हो, दोनों ही महाराष्ट्र में औरंगाबाद के पास स्थित हैं। तो ये प्राचीन गुफाएं हैं और इनको यूनेस्को द्वारा, किसके द्वारा? यूनेस्को द्वारा विश्व विरासत की सूची में शामिल किया गया है, हेरिटेज में शामिल किया गया है, वर्ल्ड हेरिटेज में। तो अजंता की गुफाएं कहाँ हैं? ऑब्वियस है महाराष्ट्र में। एलोरा की भी गुफाएं कहाँ हैं? महाराष्ट्र में है और दोनों को ही विश्व विरासत यूनेस्को द्वारा शामिल किया गया है। Move to the next question, question number 108।
सालारगंज संग्रहालय कहाँ स्थित है? Where is Salarganj museum located? कहाँ पर है? तो here is four options, Mumbai, Hyderabad, Jaipur और लखनऊ। तो सालारगंज संग्रहालय कहाँ पर स्थित है? हैदराबाद में। कहाँ पर स्थित है सालारगंज संग्रहालय? हैदराबाद में। Move to the next question, question number 109। निम्न में से कौन सा नृत्य स्त्री पुरुष दोनों के लिए है? Which of the following dance is the for both man and women? तो जो दोनों के लिए है, तो आंसर will be गैर नृत्य। क्या होगा? गैर नृत्य। कौन सा नृत्य स्त्री पुरुष दोनों के लिए है? तो गैर नृत्य। Move to the next question 110। Bharat में प्रथम पद्म भूषण से सम्मानित खिलाड़ी कौन सा है? पद्म भूषण से सम्मानित खिलाड़ी कौन से हैं? तो खिलाड़ी का नाम पूछा गया है कि कौन से हैं। चार ऑप्शन है, सी के नायडू, वीरेंद्र सहवाग, एम एस धोनी और सुरेश रैना। तो वो is the first player awarded Padma Bhushan in India? तो फर्स्ट खिलाड़ी तो कौन है? सी के नायडू। कौन है? सी के नायडू। मैंने आपको बताया था जो नागरिक सम्मान सबसे फर्स्ट पे आता है भारत रत्न, इसके बारे में मैंने आपको पहले वीडियो में बताया है। फिर सेकंड नंबर का आता है पद्म विभूषण, पद्म विभूषण, फिर आता है पद्म भूषण और फिर आता है पद्म श्री। ठीक है, तो पहले नंबर पे भारत रत्न, दूसरे पर पद्म विभूषण, फिर पद्म भूषण ये तीसरे पर और चौथे पर Padma Shri. Move to the next question, question number 111। Brahmo Samaj के संस्थापक कौन थे? Brahma, Brahma is the founder of, uh, the society. Brahmo Samaj के संस्थापक कौन थे? जो आप ये ब्रह्म समाज देख रहे हो, ब्रह्म समाज जो था इसको ब्रह्म सभा बोला जाता था, बाद में इसका नाम ब्रह्म समाज रखा गया। अब ब्रह्म समाज के संस्थापक कौन थे? तो राजा राम मोहन थे। राजा राम मोहन के बारे में कुछ और बात है कि इनको आधुनिक भारत का पिता कहा जाता है। कहाँ का? आधुनिक भारत का। Modern father of modern India, modern India, आधुनिक भारत का पिता कहा जाता है इनको। किसको? राजा राम मोहन राय। इनको राजा की उपाधि मिली थी। राजा की उपाधि इनको किसने दी थी? तो अकबर द्वितीय। किसके द्वारा दी गई थी? अकबर द्वितीय के द्वारा इनको राजा की उपाधि दी गई थी। अकबर द्वितीय के द्वारा इनको राजा की उपाधि दी गई थी। आधुनिक भारत का इनको पिता कहा जाता है। सती प्रथा, अ, का इन्होंने अंत के लिए आवाज़ उठाई थी और ब्रह्म समाज जो ब्रह्म सभा था और ब्रह्म समाज की इन्होंने स्थापना की थी। Move to the next question, question number 112। Losang एक उत्सव है जो मनाया जाता है। Losang is a festival that is celebrated. Losang festival कहाँ मनाया जाता है? तो लोसांग फेस्टिवल सिक्किम में मनाया जाता है। लोसांग फेस्टिवल कहाँ मनाया जाता है? In Sikkim. Move to the next question 113।
एलोरा की गुहा मंदिर से संबंधित है। What are the cavity temples of Ellora related to. अब देखिए आप एलोरा की बात करते हैं, पहले हमने अजंता की बात की थी, अब हम एलोरा की बात कर लेते हैं। पहली तो बात दोनों में सेम क्या है, ये महाराष्ट्र में औरंगाबाद के पास स्थित है। यूनेस्को द्वारा, किसके द्वारा? यूनेस्को द्वारा वर्ल्ड हेरिटेज में, विश्व विरासत में इनको शामिल किया गया है। अजंता की हो चाहे एलोरा की गुफाएं हो। अब इसमें है क्या इन गुफाओं में, किस धर्म के बारे में है? तो इसमें हिंदू धर्म के बारे में भी है, इसमें बौद्ध धर्म के बारे में भी है, तो दोनों धर्मों के बारे में है, यानी option will be A and B. Option क्या हो जाएगा इसका? ए एंड बी, मतलब दोनों धर्म के बारे में है। Move to the next question, question number 114। Who lives if India dies का नारा किसने दिया? Who gave the slogan who lives if India dies? तो ये किसने दिया था? ये दिया था जवाहरलाल नेहरू ने। किसने दिया था? जवाहरलाल नेहरू ने। Who lives if India dies का नारा किसने दिया था? जवाहरलाल नेहरू ने। Move to the next question, question number 115। Char Minar कहाँ स्थित है? चार मीनार कहाँ पर स्थित है? तो ये हैदराबाद में स्थित है। हैदराबाद में फेमस है चार मीनार, और ये कहाँ पर स्थित है? हैदराबाद में। हैदराबाद में। अब बात करते हैं चार मीनार। चार मीनार हैदराबाद में है, चार स्तंभ बने हुए हैं, ठीक है। ये इस्लामिक, इस्लाम से रिलेटेड है, इस्लाम परंपरा से रिलेटेड है, एक स्था-, इस्लामिक स्थापत्य कला है। अब अगर हैदराबाद की बात करें तो हैदराबाद में एक नदी है मूसी नदी, उसी के पूर्वी तट पर ये स्थित है। मूसी नदी, कौन सी नदी है हैदराबाद में? मूसी नदी, उसी के पूर्वी तट पर स्थित है। देखिए चार मीनार हैदराबाद में स्थित है। चार इस चार मीनार क्यों? इसमें चार स्तंभ है, इस्लाम है, इस्लामिक स्थापत्य कला का उदाहरण मिलता है, और ये हैदराबाद में मूसी नदी और उसी के पूर्वी तट पर जो है ये स्थित है। Move to the next question 116। अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस कब मनाया जाता है? When is international labour day celebrated? तो ये तो हम सभी को पता है कि अंतर्राष्ट्रीय मजदूर दिवस कब मनाया जाता है? 1 मई को मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 1 मई को, on 1 May. Move to the next question, question number 117। नौकरशाही की नियुक्ति की प्रकृति कैसी होती है? What is the nature of bureaucracy appointment? देखो जो नौकरशाही होता है, नौकरशाही को क्या कहा जाता है? ब्यूरोक्रेसी कहा जाता है। नौकर, और जो ये नौकरशाही होते हैं उसका मतलब क्या होता है कि मतलब ये राजा या प्रतिनिधियों द्वारा नहीं चुना जाता है इनको, मतलब ये राजा या निर्वाचित प्रतिद्वारा, प्रतिनिधियों द्वारा नहीं चुना जाता, ये जो है कुछ कर्मचारियों के हाथ में जो सत्ता होती है उसी को ब्यूरोक्रेसी कहा जाता है। तो इसका प्रकृति कैसी होती है, क्या ये स्थायी होती है, क्या ये अस्थायी होती है, क्या ये दैनिक भोगी होती है, तथार्थ होती है? तो ये अस्थायी होती है। कैसी होती है? अस्थायी। तो option will be D. Move to the next question, question number 118। Girnar पहाड़ियाँ कहाँ स्थित हैं? Where are the Girnar hills located? तो गिरनार की पहाड़ियाँ कहाँ पर हैं? तो गिरनार की पहाड़ियाँ जो है गुजरात में है। गिरनार गुजरात में है। कहाँ पर है? गिरनार गुजरात में है। Move to the next question 119।
माइकल एंजोल नामक वायरस विश्व में चिंता का कारण कब बना? तो माइकल एंजोल वायरस जो था वो कब बना? When was the virus name Michelangelo cause concern in the world? तो कब बना था ये? 1993 में। कब बना था? 1993 में। Move to the next question, question number 120। तोता ए हिंद के उपनाम से किसको जाना जाता है? Known by the nickname parrot ए हिंद। तो तोतिया हिंद किसको कहा जाता है? अमीर खुसरो को। किसको कहा जाता है? अमीर खुसरो को तोतिया ए हिंद कहा जाता है। Move to the next question, question number 121। Bengal में भक्ति आंदोलन के प्रवर्तक कौन थे? बंगाल में भक्ति आंदोलन, भक्ति आंदोलन के प्रवर्तक कौन थे बंगाल में? तो उनका नाम था चैतन्य। कौन थे बंगाल में? चैतन्य, जिन्होंने भक्ति आंदोलन को बढ़ावा दिया, भक्ति आंदोलन को आगे बढ़ाया। कौन थे? Chaitanya Maharaj. Move to the next question, question number 122। संगीत की दुनिया में सितार के जादूगर नाम से किसे जान-, जाना जाता है? In the world of music वो is known as, um, sorcerers of the sorcerer, मतलब संगीत का, मतलब सितार का जादूगर, ठीक है, सितार का जादूगर किसको कहा जाता है? रहीम सेन को। सितार का जादूगर किसको कहा जाता है? रहीम सेन को। Move to the next question, question number 123। Swami Vivekananda का वास्तविक नाम क्या था? What was Swami Vivekananda real name? Swami Vivekananda का रियल नेम आ जाता है, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। तो ये क्या नाम है उन, उनका जो वास्तविक नाम क्या था? तो उनका नाम था नरेंद्र नाथ दत्त। स्वामी विवेकानंद, अ, विवेकानंद का वास्तविक नाम था Narendra Nath Dutt. Move to the next question, question number 140। Isa Masih का जन्म कहाँ हुआ था? Where was the, where was the Messiah born? मसीहा बॉर्न, ईसा मसीह का जन्म कहाँ हुआ था? वेयर वाज द मसीहा बॉर्न? तो इनका जन्म हुआ था बेथलेहम में। कहाँ पर हुआ था? बेथलेहम में, ठीक है। ईसा मसीह जो थे वो ईसाई धर्म के संस्थापक थे। किस धर्म के? ईसाई धर्म के संस्थापक थे, ठीक है। और ईसाई धर्म की बात करें तो ईसाई धर्म है तो इसका धर्म ग्रंथ भी है कोई, तो इसका धर्म ग्रंथ का नाम क्या है? बाइबल। क्या नाम है? बाइबल। ईसाई धर्म के धर्म ग्रंथ का क्या नाम है? Bible. Move to the next question, question number 125। Yamini Krishnamurthy का संबंध किस नृत्य से है? Yamini Krishnamurthy is associated with which classical dancer? जो यामिनी कृष्णमूर्ति है वो किस, अ, उससे संबंधित है? तो यामिनी कृष्णमूर्ति जो है वो भरतनाट्यम से संबंधित है। और भरतनाट्यम कहाँ का फेमस नृत्य है? तमिलनाडु। अगर बात करें कथक तो मैंने बताया था उत्तर भारत, उत्तर प्रदेश का नृत्य है। ओडिसी इजीली याद कर लेंगे आप, उड़ीसा का नृत्य है।
उसके बाद कथकली, ये केरल का नृत्य है, एकदम इजी से याद हो जाएगा। ये कथक उत्तर प्रदेश का, उत्तर भारत का, भरतनाट्यम तमिलनाडु का, ओडिसी उड़ीसा का और कथकली केरल का। तो जो यामिनी कृष्णमूर्ति है वो किससे रिलेटेड है? भरतनाट्यम से, जो तमिलनाडु का लोक नृत्य है, शास्त्रीय नृत्य है। Move to the next question, question number 126। Bharti Shivaji किस शैली के नृत्य के लिए प्रसिद्ध हैं? Bharati Shivaji is famous for which type of dance? जो भारती शिवाजी हैं वो किस नृत्य के लिए फेमस हैं? तो वो फेमस हैं किस नृत्य के लिए? जो भारती शिवाजी वो मोहिनी अट्टम जो है, मोहिनी अट्टम, जैसे मैंने आपको बताया कि कथकली, कथकली कहाँ का फेमस है मैंने ऊपर बताया, तो कथकली केरल का फेमस है, ठीक है। कहाँ का फेमस है कथकली? केरल का। तो वैसे मोहिनी अट्टम भी जो है केरल का फेमस नृत्य है, केरल राज्य का फेमस नृत्य है मोहिनी अट्टम। और भारती शिवाजी जो है मोहिनी अट्टम में फेमस कलाकार हैं। Move to the next question, question number 127। Rangoli Bharat के किस क्षेत्र की प्रमुख लोक कला है? रंगोली इस जो है वो किस क्षेत्र की प्रमुख लोक कला है? तो एक फोक आर्ट है रंगोली, तो किस क्षेत्र में ज़्यादा की कला है? तो रंगोली जो है वो महाराष्ट्र की जो है, महाराष्ट्र की लोक कला शैली है rangoli. Move to the next question, Alpana Bharat के किस क्षेत्र की प्रमुख लोक कला है? तो अल्पना जो है वो एक, अल्पना को अगर मैं एक्सप्लेन आपको करूँ तो अल्पना भी एक टाइप का रंगोली है, एक आर्ट है जो रंगोली की तरह ही होता है, ठीक है। तो ये अल्पना जो है वो रंगोली का ही टाइप है और ये कहाँ पर फेमस है? ये पश्चिम बंगाल में। कहाँ पर? पश्चिम बंगाल में। Move to the next question, question number 129। Guru Nanak Dev का जन्म कब हुआ था? When was Guru Nanak Dev born? Guru Nanak, Nanak जो थे उनका पहले तो इनके बारे में कुछ जानते हैं, गुरु नानक जी थे कौन? अगर हम सिख धर्म की बात करें, सिख धर्म अभी हम लोगों ने पढ़ा था, सॉरी, अगर हम लोग बात करें सिख धर्म की, कौन से धर्म की? सिख धर्म की। तो सिख धर्म के संस्थापक कौन थे? गुरु नानक देव, ठीक है। अभी हम लोगों ने बात किया था ईसाई धर्म के संस्थापक, वो ईसा मसीह थे, लेकिन सिख धर्म के संस्थापक गुरु नानक देव थे। जो सिख धर्म है उसमें 10 गुरु हुए हैं, 10 गुरु। तो पहले गुरु, जो पहले गुरु थे, फर्स्ट गुरु, उनका नाम था गुरु नानक देव। क्या नाम था? गुरु नानक देव। और इनके जो अनुयायी थे, जो इनके शिष्य थे, उन्हीं को सिख कहा गया। तो पूछा कि पहले गुरु थे, 10 में पहले गुरु थे गुरु नानक देव, और इन्होंने सिख धर्म की स्थापना करी, इनके जो भी अनुयायी थे वो सिख कहलाए। तो अब लिखा है कि गुरु नानक देव का जन्म कब हुआ? तो गुरु नानक देव का जन्म चौदह सौ उनहत्तर ईस्वी में हुआ था, ठीक है, 1469। Move to the next question 130। Tyagaraja कौन थे?
Who was Tyagaraja? Tyagaraja कौन थे? तो त्यागराज एक संगीतज्ञ थे। कौन थे त्यागराज? एक संगीतज्ञ थे, म्यूजिशियन थे Tyagaraja. Move to the next question, question number 131। निम्न में से किस पुरस्कार को एशियन नोबेल पुरस्कार कहा जाता है? Which of the following award is called Asian Nobel prize? Asia का नोबेल प्राइज किसे कहा जाता है? देखो वैसे हमें पता है कि जो नोबेल प्राइज होता है, हमें नोबेल प्राइज का पता है, लेकिन एशिया का नोबेल प्राइज किसको कहा जाता है? यहाँ एशियन नोबेल प्राइज है। तो रेमन मैग्सेसे पुरस्कार को, रेमन मैग्सेसे पुरस्कार को जो है वो एशिया का नोबेल प्राइज बोला जाता है। अब ये रेमन मैग्सेसे पुरस्कार के बारे में कुछ बात करते हैं। जो फिलीपींस है, फिलीपींस जिसकी राजधानी मनीला है, फिलीपींस, फिलीपींस के थर्ड राष्ट्रपति थे, थर्ड राष्ट्रपति थे, प्रेसिडेंट थे, जिनका नाम था रेमन मैग्सेसे। उन्हीं की याद में जो है ये एशियन नोबेल प्राइज दिया जाता है और इसका नाम रेमन मैग्सेसे पुरस्कार है। क्या नाम है? रेमन मैग्सेसे पुरस्कार, और इसे एशियन का नोबेल पुरस्कार कहा जाता है। और ये किसकी याद में दिया जाता है? ये फिलीपींस के तीसरे राष्ट्रपति थे रेमन मैग्सेसे, उनकी याद में जो है ये दिया जाता है। Move to the next question, question number 132। Bharat में रेशम का सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है। Which state is the largest producer of silk? Silk मतलब रेशम का सबसे बड़ा है वो कौन सा राज्य है? सबसे बड़ा उत्पादक राज्य कौन सा है? तो कर्नाटक। किसका? सिल्क का। कौन है? Karnataka. Move to the next question, question number फिर से है कि भारत में, भारत में रेशम का सबसे बड़ा उत्पादक रा-, राज्य कौन सा है? ये आप लोगों को आंसर पता ही है, कौन सा है? कर्नाटक है। Karnataka will be the answer. Move to the next question. Bharat में प्रथम विद्युत बहुउद्देशीय परियोजना का निर्माण किस नदी पर किया गया? On which river was the first multipurpose project constructed in India? जो बहुउद्देशीय, पहली बहुउद्देशीय परियोजना जो थी वो कहाँ पर स्टार्ट की गई? तो वो की गई थी दामोदर घाटी। कहाँ पर? दामोदर घाटी परियोजना थी। और ये किस लिए थी? ये, अ, मतलब जल विद्युत से बिजली प्राप्त करने के लिए थी। ये परियोजना थी जल विद्युत के द्वारा बिजली का उत्पादन किया जा सके। चलिए आज के लिए इतने ही क्वेश्चन, आप लोग इसको रिवाइज कीजिए, अच्छे से पढ़ाई कीजिए, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। आज के लिए बस इतन-, इतना ही। Thank you so much.